अब बारी आती है अंधभक्तों की। अंधभक्त नहीं, हम इसे गोबर भक्त कहेंगे, क्योंकि ये भक्ति में इतने ज़्यादा लीन होते हैं, इन्हें कुछ नहीं दिखाई देता।
तो यही सोच वो काम ना लाई बायो।
फिर वन फायर फायर करे वन।
फायर करे वन।
जब अंधभक्तों से हम लोगों ने बातें की तो उनकी रिकॉर्डिंग जब हमारे पास आई तो वो कह रहे हैं कि हाँ, वहाँ पर चार पांच राउंड फायरिंग सकीम रहीसा ने की है। ये बात खुद अंधभक्तों ने उगल दी है।
अब तो तू कह रहा हो कि सकीम हुन पहुंच गो वन हवाई फायर करी है।
हाँ।
उनका गहून बात करी तू नु करो सकीम रही से हीन आयो ना जब आयो जब लड़ाई खत्म होगी। और खुद सकीम भी नु कह रहा हो कि मेरे कोई मामलो ना हुई, मेरे कोई लड़ाई वड़ाई कुछ ना हुई, ना कोई मेरी बात हुई, ना मैंने गोली चलाई। कह रहा हूँ ना सकीम या वीडियो।
ना।
अब तू नु कह रहा हो कि वन हवाई फायर करा पांच।
अब तो इतने दिन से लाइन में है, फिर कोई अपने मुँह पे खाएंगे भी सब चीज।
दोस्तों, मेवात का एक मुद्दा सोशल मीडिया पर लगातार चर्चाएं बटोर रहा है। मुद्दा यह है कि नीमखेड़ा गांव और गोकलपुर गांव के बीच लड़ाई हो जाती है। लड़ाई होती है मानवता के अड्डे पर। ये मामला उस वक्त ज़्यादा तूल पकड़ जाता है जब सोशल मीडिया पर लगातार रहीसा खान के बेटे सकीम रहीसा खान को ट्रोल किया जाता है। सकीम रहीसा खान के बारे में कहा जाता है कि मानवता के बाजार में जब झगड़ा हुआ तो सकीम रहीसा खान की वहां पर पिटाई हुई। ये पोस्ट लगातार सोशल मीडिया पर डाली जा रही थी। इसके बाद ये मामला और ज़्यादा तूल उस वक्त पकड़ गया जब सकीम रहीसा खान रात के समय में सोशल मीडिया पर लाइव आते हैं और इस लड़ाई झगड़े के बारे में सफाई देते हैं। सकीम रहीसा खान कहते हैं कि भाई वहां पर झगड़ा तो हुआ, लेकिन जब झगड़ा हो रहा था उस वक्त मैं मौजूद नहीं था। जब झगड़ा बंद हो गया तब मैं वहां मौजूद था। आइए एक नज़र डालते हैं सकीम रहीसा खान की इस लाइव वीडियो पर।
आपको हकीकत सच्चाई बताना चाहता हूँ, मेरा किसी से कोई झगड़ा नहीं हुआ। मैं तो कल जो मेरा आने जाने का प्लांट पे, कभी इस प्लांट पे कभी उस प्लांट पे जो मेरा आने जाने का रूटीन बना हुआ है, तो एक मस्जिद हमने अपने गांव वाले प्लांट पे बनाई है। मैं तो उसका सामान लेकर के जा रहा था और जैसे जैसे मैं मानवता पहुंचा तो वहाँ काफ़ी सारी भीड़ लगी हुई थी और मैं वहाँ उत, उत, जब मैं वहाँ उतरा मेरे भाइयों, तब तक वहाँ झगड़ा ख़त्म हो चुका था।
मेरे वहाँ पहुँचने से करीबन पाँच मिनट पहले वहाँ पे झगड़ा ख़त्म हो चुका था। उसके बाद मैंने वहाँ और भी काफ़ी सारे लोग वहाँ मानोता गांव के लोग भी वहाँ मौजूद थे। मैंने भी फिर बाकी सभी से यही कहा था कि मैंने कहा लड़ाई झगड़ा करने से किसी का कोई फ़ायदा नहीं होना, सब अपने अपने घर चलो। तो सभी लोग वहाँ से निकल के अपने अपने घर चले गए। और <clears throat> हाँ, ये बात हकीकत है कि वहाँ दोबारा हालात नाजुक होने लग गए थे, मगर जिन भाइयों, जो सामने वाले भाई थे, जिन लोगों से झगड़ा हुआ था, उन्होंने भी आते ही मेरे से ये कहा था कि सकीम भाई आप यहाँ से निकल करके चले जाएं, आप झगड़े में ना पड़े। तो मेरे साथियों, कुछ भाइयों के पास शायद कोई काम नहीं है ना, मैंने किसी के ऊपर हाथ उठाया ना किसी ने मेरे ऊपर उठाया। अब बच्चे अनाप शनाप कमेंट लिखने में लगे हुए हैं। मेरे भाई, इन झूठी अफवाहों को फैलाने से क्या होगा?
तो ये sakeem रहीसा खान ने बताया है कि ना तो मेरे साथ किसी का झगड़ा हुआ है और ना ही मुझे किसी ने मारा है और ना मैंने किसी को मारा है। जब ये मामला सामने आया तो हम लोगों ने ग्राउंड रिपोर्ट जानने की कोशिश करी। इस मामले को लेकर के गोकलपुर गांव के लोगों के बीच हम लोग गए तो गोकलपुर गांव के लोगों से जब हमने बातें की तो उन्होंने कहा कि झगड़ा हुआ था, झगड़े में sakeem रहीसा खान ने हवाई फायरिंग की, तीन चार पांच राउंड जो भी किए, उसके बाद में हम लोगों ने अपनी, अ, आत्मरक्षा के लिए, अपनी सुरक्षा के लिए sakeem रहीसा के ऊपर हमला किया। उनके जो चाचा ताऊ के लड़के थे उनके साथ भी हम लोगों ने मार पिटाई की और sakeem रहीसा खान को भी हम लोगों ने पीटा। ये बात गोकलपुर गांव के लोग कह रहे हैं। आइए आपको सुनवाते हैं।
ये लोग मानवता के अड्डे पे करीब चार बजे इन्होंने दोनों साइड से अपनी गाड़ियां लगा दी।
हम्म।
परली साइड से sakeem रहीसा पुन्हाने से आया, उरली साइड से ईसर जो यही नीमखेड़ा में रहता है वो अपनी गाड़ी को लेकर आया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये इनके पास चार पांच गाड़ियां थी जो वहाँ पे मौजूद थी जब हम गए थे।
जी।
तो वहाँ पे इन्होंने पूरे अड्डे पे हर दुकान में जाके इन्होंने देखा कि गोकुलपुर का कोई बंदा है, अगर गोकुलपुर का जो भी बंदा मिले उसे मारो पीटो।
हम्म।
तो वहाँ पे कुछ हमारे भी लोग थे, उन्होंने जो वहाँ पे एक दो लड़के हमारे फंसे हुए थे, उन्होंने फ़ोन करा इस तरीके से कुछ हो रहा है।
हम्म।
तो कुछ लोग तो देखने के लिए गए, कुछ लोग ऐसा है कि उनको बचाने के लिए गए जो गांव के लोग थे।
हम्म।
वहाँ जब जाके जैसे ही गोकुलपुर के लड़के पहुँचे तो sakeem रहीसा गाड़ी से उतरा।
हम्म।
उतरने के जस्ट बाद ही उसने अपनी जेब से पिस्टल निकाली और उसने हवाई फायरिंग स्टार्ट कर दी और गाली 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 गलौज देने लगा।
सकीम ने आज गोली चलाई वहाँ पे।
सकीम ने गोली चलाई। वहाँ मानवता का जो अड्डा है वो एक गांव का अड्डा नहीं है, वो और पास के आ, कई गांव के लोग बैठते हैं, वहाँ पर हजारों लोग मौजूद थे।
हम्म। हाँ, कई गांव के लोग बैठते हैं।
ये नहीं है कि मैं अकेला झूठ बोल रहा हूँ, तो वहाँ का, काफ़ी लोग मौजूद थे।
हम्म। अच्छा।
उसने वो उसका क्या क्या मालूम, जब वो मान लो ऊपर फायरिंग कर रहा है, वो सामने भी मार सकता है, तो तब अपनी जान बचाने के लिए हमने उनको पीटा।
हम्म।
तो वहाँ पे जो स्तर था वो वहाँ से भाग गया और फिर बाद में वो झगड़ा काफ़ी बढ़ गया था।
हम्म।
जो उनके संग उनके परिवार के चार पाँच आठ सात लोग थे, फिर तो उनके उनके और हमारे बीच में फिर काफ़ी देर वहाँ झगड़ा हुआ। sakeem रहीसा को खूब पीटा, पीटने के बाद उसको थोड़ा मौका मिला, वो गाड़ी लेके पुनाना की साइड भाग गया।
भाग गया। तो ये गांव गोकलपुर के लोग बता रहे हैं कि मानवता के अड्डे पर झगड़ा हुआ, किस बात को लेकर झगड़ा हुआ और झगड़े में किस तरीके से मार पिटाई हुई। इस बात को लेकर के, इस पूरे मामले को लेकर के हम लोग मानवता गांव के अड्डे पर पहुंचे। मानवता गांव के लोग कैमरे के पीछे कहते हैं कि यहाँ पर फायरिंग हुई, यहाँ पर लड़ाई झगड़ा हुआ, लेकिन जब हम लोगों ने कैमरा स्टार्ट किया तो लोगों का कहना यह था कि यहाँ पर मामूली लड़ाई झगड़ा हुआ है, ज़्यादा मार पिटाई नहीं हुई और हम लोगों ने बीच बचाव यहाँ पर कर दिया। अच्छा ये बताइए, क्या हुआ था कल? झगड़ा हुआ था नहीं हुआ था, पहले ये बताइए।
देखो, हम तो उस टाइम यहाँ पे है नहीं थे, लेकिन हाँ, पर ये है कि झगड़े में आ रहा है ना तो कोई फायरिंग हुई जैसे बता रहे हैं गांव के लोग।
आप नहीं थे वहाँ पे। हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी चीज़, ये आम झगड़ा है, होता रहता है, इतना बड़ा मैटर नहीं है जो इतना बड़ा इशू बना रखा है, ये हो गया वो हो गया।
हम्म। हम्म।
ना वहाँ पे सकीम के कोई हाथापाई हुई।
हम्म।
सकीम तो जब लड़ाई बंद हो गई थी जो उस टाइम आया था, जब लड़ाई बंद हुई वो हमने प्यार से में चला गया, लड़ाई ख़त्म।
हम्म। हम्म।
उसके बाद इतना बड़ा मैटर है, यहाँ गोली चलाई है, अफवाह फैला रहे हैं।
अफवाह फैला। अब बारी आती है अंधभक्तों की। अंधभक्त नहीं, हम इसे गोबर भक्त कहेंगे, क्योंकि ये भक्ति में इतने ज़्यादा लीन होते हैं, इन्हें कुछ नहीं दिखाई देता, चाहे वो अच्छाई हो या फिर बुराई हो, बस इन्हें ये दिखाई देता है कि हमारे नेता की बुराई नहीं होनी चाहिए। ये दो प्लेट बिरयानी, जो बिरयानी होती है, बस बिरयानी इनको दे दो, उसमें साफ साफ से पीस होने चाहिए, डली होनी चाहिए, और उसके बाद किसी के भी जिंदाबाद के नारे लगवा लो, किसी के भी मुर्दाबाद के नारे लगवा लो, या फिर सोशल मीडिया पर कुछ भी बकवा लो, ये उस तरीके की प्रजाति होती है अंधभक्ति की। इन्हें किससे कुछ लेना नहीं होता, यानी कि अंधभक्ति में इतने लीन होते हैं, चाहे इनसे कुछ भी करवा लो, ये सब कुछ करने के लिए तैयार होते हैं। कुछ भी करने के लिए तैयार, मतलब कुछ भी करने के लिए तैयार, ये सब कुछ कर लेंगे सिर्फ अपने प्रिय नेता के लिए।
देखिए, अगर ये सच्चाई पे आते हैं तो ये वहाँ पर जानकारी जुटाए। जब ये खुद आ, कैमरे के पीछे इस बात को कह सकते हैं फायरिंग आ, हुई है, फायरिंग की है, तो भाई इस बात को ये सोशल मीडिया पर आकर भी तो कह सकते हैं कि हाँ वहाँ पर फायरिंग की है। कह सकते हैं कि नहीं कह सकते? अब हम आपको सुनवाते हैं, आ, जिसने ये बातें कही हैं वो समझदार है, वो खुद समझ जाएगा कि आ, उसने यानी कि बातें की और उसने खुद ये कहा है कि सकीम रहीसा खान ने वहाँ पर फायरिंग की है। आइए आपको सुनवाते हैं।
सो यही सोच वो सामना लाइव आयो।
फिर वन फायर फायर करे वन
फायर करे वन।
ये इरशाद खान तेड़िया हैं, उन्होंने पोस्ट डाली कि सस्ते पत्रकार हैं, चाटुकारिता करते हैं, हमें उनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। देखो, जैसी जिनकी सोच होगी वो वैसी अपनी बातें रखेंगे, लेकिन वो खुद बता रहे हैं कि वहाँ पर फायरिंग हुई है। अब देखिए भाई, ये तो आपने सुन लिया कि ये अंधभक्त क्या कह रहा है। ये कह रहा है हाँ भाई वहाँ पर फायरिंग हुई है। अब ऊपर से ये भी कह रहा है कि चलो ठीक है भाई, दूसरी पार्टी है, किसी को बदनाम करने के लिए ये भी कहेगी कि मार पिटाई की है। अब ये कह रहा है कि अगर ऐसी कोई बात थी तो यार आप उस क्लिप को काट देते, आप उसमें एडिट कर सकते थे। अब ये हमें बताएंगे कि पत्रकारिता कैसे की जाती है। अगर इनके हिसाब से हम वो क्लिप काट देते तो हम एक बहुत अच्छे पत्रकार थे, एक महान पत्रकार थे, तब तो हम इनके लिए बहुत अच्छे पत्रकार थे। लेकिन हम लोगों ने जो गोकलपुर गांव के लोगों ने कहा, हम लोगों ने वो चला दिया, तो अब इनकी नज़रों में हम सस्ते पत्रकार हो गए, इनकी नज़रों में हम चाटुकार हो गए, इनकी नज़रों में हम लोग दंगा फसाद कराने वाले पत्रकार बन गए। यानी कि जैसा ये कहें वैसी हम लोग पत्रकारिता करें तब तो हम पत्रकार, और अगर हम वैसी पत्रकारिता ना करें जैसा ये कहें तब हम लोग कोई पत्रकार नहीं है। तो ये अंधभक्त है। आइए आपको ये क्लिप भी सुनवाते हैं जो ये खुद कह रहे हैं कि उस क्लिप को काट देना चाहिए था।
हाँ।
है ना? अब जब मानो तुम हून पहुंच गए है तो कैमरा का आगे कोई ना बोलो कि हीन गोली चली ना चली।
हाँ।
जब तुम करो भाई कोई कोई गोली ना चली हीन।
हाँ।
सकीम रही अब जब अब तो तू कह रहो कि सकीम हुन पहुंच गो वन हवाई फायर करी है।
हाँ। हाँ।
उनका गहून बात करी तू नु करो सकीम रही से हीन आयो ना जब आयो जब लड़ाई खत्म होगी। और खुद सकीम भी नु कह रहा हो कि मेरे कोई मामलो ना हुई मेरे कोई लड़ाई वड़ाई कुछ ना हुई ना कोई मेरी बात हुई ना मैंने गोली चलाई। कह रहा हूँ सकीम या वीडियो अब तू नु कह रहा हो कि वन हवाई फायर करा पांच।
ना। अब तो इतने दिन से लाइन में है फिर कोई अपने मुँह को अब भांगे भी है सब चीज।
ना वो तो हांगे तो ना है लेकिन मामलो स, मामलो सच तो
तू रिकॉर्डिंग करके नहीं मेरी खबर मत लगा दे भाई वो कह रहा फायर करे और
<laughs>
सही बात है तेरी लेकिन ये बात तेरी गलत है तो नोई ना लगानी तो एक काट देते एक आधे कोई को हो या तीन काट देते भाई अपन पीट के मारो।
पकड़ के मारो।
जब अंधभक्तों से हम लोगों ने बातें की तो उनकी रिकॉर्डिंग जब हमारे पास आई तो वो कह रहे हैं कि हाँ, वहाँ पर चार पांच राउंड फायरिंग सकीम रहीसा ने की है। ये बात खुद अंधभक्तों ने उगल दी है। हालांकि जो सच्चाई है वो कभी छुपती नहीं है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आ, पुलिस प्रशासन से भी जो हमारी हमारी बातें हुई है, डीएसपी शमशेर सिंह ने खुद इस बात को कहा है कि लड़ाई झगड़ा हुआ है, पचास साठ लोगों के ऊपर मुकदमा दर्ज हुआ है, दस लोग तो ऐसे हैं जिनको बाय नेम उनका मुकदमा दर्ज हुआ है। और उन्होंने ये भी कहा है कि लड़ाई हुई तो रहीसा का लड़का वहाँ पर मौजूद था। ये बात खुद डीएसपी शमशेर सिंह बता रहे हैं। आइए आपको सुनवाते हैं ये भी।
परवेज सनोफ इसराइल, ये नीमखेड़ा का रहने वाला है। इसके साथ दो साथी और गांव मनोता में कुछ सामान लेने गए थे। उन लड़कों को देख के गोकलपुर के आठ सात व्यक्ति आए, जिन्होंने उनको घेर घेर के मारा पीटा। इतने में रहीसा खान का लड़का, आ, नाम है इसका रहीसा का लड़का ये, वो मौके पर आ गया था। और इतने में गोकलपुर के कम से कम तीस चालीस लड़के इकट्ठे हो गए थे। इन्होंने घेर के सभी को मारा पीटा और जान से मारने की धमकी दी गई। इसमें परवेज वगैरह है, पाँच सात दिन पहले आपस में थोड़ी बहुत तुतुमे में हुई थी, जिसमें इनका सुलह भी हो गई थी। उस रंजिश को देखते हुए ये मार पिटाई की गई है और इसमें हमने दस लोगों को बाई नेम और पचास साठ अन्य के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है और गिरफ्तारी के भरपूर प्रयास किए जा रहे हैं।
क्या कोई फायरिंग भी हुई थी सर? कौन कौन सी धारा तहत मुकदमा दर्ज किया गया?
अभी तक इसमें फायरिंग और बारह हज़ार पाँच सौ रुपये लूटने की बात सामने आई है। ये हमारा तफ्तीश का विषय है। अगर इस विषय पे भी हम स्पेशल इन्वेस्टिगेशन करेंगे। अभी मुकदमा एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ तेईस, पाँच सौ छः, आर एम जेक्ट और तीन सौ उनासी बी के तहत दर्ज किया गया है।